नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं India time 24 news. vastushastra क्या है, वास्तु दोष क्या है, आपके घर का सामान कहाँ होना चाहिए, क्या कुछ सेटिंग होनी चाहिए और हमारे जीवन में वास्तु का महत्व क्या है, ये समझने के लिए आज हम पहुँचे हैं Vaastu Consultant Mahesh Gupta जी के पास और इनसे हम आज समझेंगे कि अपने जीवन को सुखी करने के लिए, अपने जीवन की तकलीफ़ों को कम करने के लिए या उन्हें ख़त्म करने के लिए क्या कुछ वास्तु का रोल है हमारे जीवन में।
जनरली भाषा में अगर हम सिंपल भाषा में बात करें तो वस्तुओं का समूह, वास्तु शब्द जो है वस्तु से आया है, वस्तुओं का समूह वास्तु है। तो जब जहाँ भी हम रहते हैं, हमारे परिवार के लोग हैं, वहाँ हम बड़ा सारा सामान अपने उपयोग के लिए इकट्ठा कर लेते हैं, तो वो एक वास्तु का निर्माण हो जाता है। और जब हम घर बनाते हैं, कोई भी भवन बनाते हैं, तो हम वास्तु का निर्माण अपने आप करते हैं, अपने आप उसका सर्जन करते हैं। तो अब क्या होता है, हर चीज़, हर पिंड, एक शास्त्रों का कथन है कि यद पिंडे तत्व ब्रह्मांडे, जो एक पिंड में है वो पूरे ब्रह्मांड में है। तो जो ऊर्जा पूरे ब्रह्मांड में है वो एक पिंड में है। तो हमारे अंदर ऊर्जाओं का समावेश होता है और एक दूसरे की ऊर्जा एक दूसरे को प्रभावित करती है। यही वास्तु है कि हम किस तरीके से एक दूसरे को इफेक्ट करते हैं। अब अगर हम टेक्निकल भाषा में बात करें तो वास्तु के तीन आयाम होते हैं। सबसे पहले वास्तु का आयाम होता है ऑब्जेक्ट यानी वस्तु, उसके बाद डायरेक्शंस, वस्तुएं किस किस डायरेक्शन में, किस कौन सी वस्तु किस वस्तु के डायरेक्शन में है, किस डायरेक्शन में है। तो तीस, दूसरा आयाम ये होता है। तीसरा आयाम होता है काल। ये ब्रह्मांड जो चल रहा है इसकी चाल को समझने के लिए काल गणना बड़ी ज़रूरी होती है और काल गणना के लिए हम एस्ट्रोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। तो क्या हुआ, वास्तु के तीन आयाम हो गए, वस्तु, डायरेक्शन और काल। इन तीनों का मिश्रण वास्तु कहलाता है।
ठीक है सर, सुखी रहने के लिए लोग अलग-अलग तरकीबें अपनाते हैं, अलग-अलग तरीके अपनाते हैं और कोई एस्ट्रोलॉजर का सहारा लेता है, कोई पंडित के पास जाता है, कोई झाड़ फूक करने के पास जाता है। तो वास्तु के ज़रिए सुखी रहने के क्या कुछ नियम हैं?
देखिए, वास्तु की जो दखलंदाजी हमारे जीवन में है वो यहाँ तक है कि हम वास्तु की वजह से पैदा होते हैं, वास्तु की वजह से अपना जीवन जीते हैं और वास्तु की वजह से हमारी मृत्यु होती है। आप जो मर्जी करते रहिए ना, अगर आपका वास्तु खराब है, आपके भाग्य में जो मर्जी लिखा है, आपके पास आपकी कुंडली में जो मर्जी लिखा है वह आएगा या नहीं आएगा, मिलेगा या नहीं मिलेगा, यह डिपेंड करता है आपके वास्तु पे। अगर आपका वास्तु खराब है तो नहीं आएगा, होता रहे आपके भाग्य में जो मर्जी, और अगर वास्तु ठीक है तो वह भी आ जाएगा जो आपके भाग्य में नहीं है। आपको मौके मिलेंगे, आप उन्हें अचीव करेंगे और आप सुखी रह, रह, रहने के लिए अग्रसर होंगे।
महेश जी, जब एक परिवार में बहुत सारे लोग रहते हैं तो क्या सभी परिवार के सदस्यों पर एक ही वास्तु का नियम लागू होता है? क्योंकि घर में सामान भी लोग एक ही यूज़ करते हैं, एक ही दिशाएं होती हैं, सब कुछ एक ही होता है।
देखिए, हमारे पास चार चीज़ें होती हैं। <clears throat> जब हम वास्तु का निर्माण करते हैं, हम चार भागों में वास्तु का निर्माण होता है। भूखंड होता है, स्ट्रक्चर होता है, उसका ढांचा बनाते हैं हम, और ढांचा बनाने के बाद इंटरनल सेटिंग होती है, उसके बाद एटमॉस्फेयर होता है। तो यहाँ जो आप बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं आप इंटरनल सेटिंग की, कि इतने सारे मेंबर, इतना सारा सामान, सबके लिए जब घर एक सा है, एक वास्तु है, तो सबके सिस्टम में परिवर्तन क्यों, सबके सिस्टम अलग-अलग क्यों? वह इसलिए कि इंटरनल सेटिंग के अंदर दिशाओं का बड़ा महत्व होता है। कौन से घर का मेंबर कौन सी दिशा में रहता है, कौन सी दिशा में उसका बेडरूम है, वह कैसे बिहेव करता है, वो उस दिशा के अनुसार करेगा। और घरों के अंदर जितने जितने तांडव होते हैं, जितने क्लेश होते हैं, जित उसके पीछे बहुत बड़ा कारण वास्तु है। आपके सुख दुख का बहुत बड़ा कारण वास्तु है। तो इसलिए एक घर में रहते हुए भी अगर वास्तु सारे सारा ठीक कर लिया और इंटरनल सेटिंग पे हमने ध्यान नहीं दिया, तो आप समझ लीजिए वो इंटरनल सेटिंग आपको हिला कर रख देगी और आपको क्लेश और दुखों का सामना करना पड़ेगा। Thank you.
ये तो आपने बताया कि एक घर में, एक परिवार में कौन सी वस्तु कौन सी दिशा में होनी चाहिए। अगर बात करें मल्टी स्टोरी फ्लैट्स की, वहाँ अलग-अलग सब लोग नौकरी करते हैं, अलग-अलग सबके पेशे होते हैं, जीने का तरीका भी अलग होता है, तो उसमें क्या कुछ प्रभाव पड़ता है?
देखिए, मल्टी स्टोरी में वास्तु सबका लगभग एक है, एक ही दरवाज़ा है, एक ही जगह किचन है, एक ही सब कुछ है। आप मान लीजिए 10, 20, 30 या 100, 200 फ्लैट इकट्ठे एक ही जगह पर हैं और वो नीचे से लेके ऊपर तक, परंतु सबके जीवन में फ़र्क है, सबका जीवन अलग-अलग है। यहाँ दो चीज़ें हमने जैसे बात की थी कि वास्तु का जो आयाम है वो वास्तु के तीन आयाम होते हैं, वस्तु, डायरेक्शन और काल। यहाँ पे एक काल जो होता है, जब आपका जन्म होता है, आपकी एक जन्म कुंडली बन जाती है। वो कुंडली आपकी तो नहीं होती, उस समय की होती है, उस काल की होती है, और उसमें आपका भाग्य बांचा जाता है, उसमें आपका भाग्य देखा जाता है कि आपके भाग्य में क्या है। तो हो सकता है आपके ऊपर नीचे वाले उनका भाग्य अलग-अलग हो, वो आपसे ज़्यादा भाग्यशाली हो या आपसे कम भाग्यशाली हो, और उसी वजह से आपके अगर परिवर्तन आता है तो एक कारण सिर्फ और सिर्फ वही है कि आपके भाग्य में अंतर है। क्योंकि होता क्या है, अगर एक टोल है, आप एक के पास सौ रुपये हैं, एक के पास पाँच सौ रुपये, एक के पास हज़ार रुपये हैं, और एक टोल पे तीन गाड़ियाँ निकलती हैं, तो जिसके पास सौ रुपये हैं, पहले टोल पे ही सौ रुपये देने के बाद उसके तो उसके सौ रुपये ख़त्म, उसकी जेब खाली। दूसरा आदमी पांच टोल क्रॉस कर सकता है और तीसरा आदमी दस टोल क्रॉस कर सकता है। तो इसलिए आपके भाग्य में क्या लिखा है उसका असर वास्तु पे कितना पड़ रहा है, ये मैटर करता है। इसलिए उसका जीवन के जीवन शैली जो है उनकी अलग-अलग होती है।
यहाँ हम हिंदुस्तान में जो रहन सहन है लोगों का, यहाँ क्या कुछ समस्याएं ऐसी हैं लोगों ऐसी हैं जो वास्तु से जिनका समाधान हो सकता है, और क्या कुछ ऐसा भी है जिसका समाधान vastushastr के अंतर्गत नहीं हो सकता?
देखिए, वैसे तो मैं ये मानता हूँ, क्योंकि मैं 40-42 साल से इस पे प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तो मैं ये मानता हूँ कि आपका अगर जीवन का कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी विषय आपके जीवन का वास्तु से जुड़ा हुआ है, तो ऐसा कोई चीज़ नहीं है कि जिसका समाधान वास्तु में ना हो। वो बात अलग है कि वास्तु में समाधान कुछ ऐसा हो कि आप ना कर पाएँ, वो तो एक बात अलग है, परंतु अगर ये कहना कि वास्तु में कोई समाधान नहीं है, वो वो गलत है। तो हमारे भाग्य को अगर हमने दिशा देनी है, भाग्य को हमने सजग करना है, तो हमें वास्तु का प्रयोग तो करना ही पड़ेगा। तो इसलिए ऐसा कुछ नहीं है कि वास्तु के अंदर कोई दोष नहीं, कोई हमारे पास समाधान नहीं है। वास्तु आपके बिल्कुल चेंज कर देगा, हंड्रेड परसेंट आपका चेंज कर देगा।
ठीक है, आपको मैं लंबे समय से जानता हूँ और आपके बारे में लोग कहते हैं कि आप खुद एक्सपीरियंस करते रहते हैं, आप खुद एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, खुद परेशानियाँ झेलते हैं और उसके बाद लोगों की मदद करते हैं। तो इतने लंबे समय में क्या आपको कोई चैलेंज आया है अभी तक ऐसा कि यार अब तो मैं बहुत परेशान हो गया, अब छोड़ो ये सब चीज़ें?
हाँ, बहुत बार आया जी, बहुत बार स्थिति ऐसी हो गई, मैं फिनेंशियल्स मुझे सफ़र करना पड़ा और मुझे लिटिगेशन का सामना करना पड़ा, मुझे बड़े बदमाशों का सामना करना पड़ा और बड़ी सारी ऐसी स्थितियाँ आई। पर उसमें होता यही रहा कि मैं जैसे जैसे मुझे ऐसी स्थितियों का सामना करना पड़ता था, मैं घर चेंज करता था और उसमें परिवर्तन आता था, तो उनसे निकलता था। तो एक अच्छा अनुभव मैं समझता हूँ मेरे पास है, जो शायद किसी के पास नहीं होगा, क्योंकि मैंने अपने आप को इस जोखिम में डाला और ख़राब ख़राब हाउस लेके उनमें रहा, तो मेरे पास एक अच्छा अनुभव मैं समझता हूँ है।
आचार्य जी, जो लोग आपको देख रहे हैं, जो दर्शक देख रहे हैं और आपसे मिलना चाहते हो, कंसल्ट करना चाहते हो, तो कैसे आपसे मिल सकते हैं और क्या कुछ आपके कॉन्टैक्ट?
सर, मेरा फ़ोन नंबर दे दीजिए, मेरी ईमेल आईडी दे दीजिए, तो मुझसे फ़ोन करके मुझे व्हाट्सएप करें, व्हाट्सएप करके मुझसे आप टाइम लें और टाइम लेके मुझसे मिल सकते हैं। कोई मेरे मुझसे मिलना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप जब मर्जी मिल सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
Thank you ji.
तो ये थे मेरे साथ आचार्य maheshgupta जी, जिन्होंने कहा कि ऐसी कोई परेशानी नहीं है जिसका हल vastushastr में ना हो। अगर आप इनसे मिलना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं, तो कॉन्टैक्ट डिटेल इन्होंने बता दी है, आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कैमरा जर्नलिस्ट संदीप के साथ Praveen, India time 24 news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।